हेलो दोस्तों मेरी यूट्यूब चैनल निकिस ग्रीन के चैनल में आप लोगों का स्वागत है आज मैं आपके इस वीडियो में बताऊंगी कि आप गर्मियों में कौन कौन से फुर लगा सकते हैं तो वीडियो को बिना इसकीप की एंड तक जरू देखें तो चलिए वीडिय में भर दूंगी मैं इसमें कम से कम दो इंज का ग्याप रखूंगी गमले को पूरी तरह के से मीटी से नहीं भर लिया है अब मैं इसमें खाद डाल रही हूं थोड़ा-थोड़ा करके यह सारे गमलों में खाद डाल लिया है यह है पर्सलेन का पौधा जिसको हम हिंदी में कुलफा बोलते हैं और यह है दस बजवा फूल इसे पौधे हैं जो धूप सैन कर लेते हैं और इनको ज्यादा पानी की भी ज़रत नहीं पड़ती है और यह इतनी ज्यादा मात्रा में खिलते होंगे देख के ही आपका मन खुश हो जाए है मैंने सारे डली को थोड़ा थोड़ा काट लिया था है अब मैं गमलों में पानी जाल जाल जाए हूँ है कि मिटी को गिला कर लिया है मैं अब में लख्टी की मदद से कमसे कम यह 1.5 इंच का बोल बना के मैं इसमें अगर आप ज्यादा जूड नहीं डाल रही है अगर आप ज्यादा जूर से दबाएंगे तो हो सकता है कि पौधा आपका डेमेंच हो जाए और ये में ऐलोवेरा लगा रही है आप सभी जानते हैं कि ऐलोवेरा बहुत ही ज्यादा फाइदे मल्द होता है अर परसलेन का इसके बहुत सारा फाइदा है कि पॉधों को लगा रही हूं पॉधों के बीच में मैंने ज्यादा ग्याप नहीं रखा है अब सारे पॉधे लगा लिए तो अब इसमें में थोड़ा था पानी डार रहे हैं सारे पॉधे लग चुके हैं अर यह देखे यह कलिया यह परसलें की कलिया इसमें बहुत सारी कलिया है और यह है पॉट्योले का जो के दस बजबा फूल है इसकी कली है अब देखिए तीन दिन के बाद इस फूल कैसे खिले हुए मिलेंगे हमें यह देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं तो आप भी फूल अपने घर में जरू लगाएं आपको यह मेरा वीडियो कैसा लगा यह आप कमेंट करके जरूर करता हैं अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो वीडियो को लाइक शेर एंड सब्सक्राइब जरूर करें यह सदावाहर फूल है और यह बेली का फूल है इसको मोगरा भी कहते हैं इसकी महक बहुत ही अच्छ सब्सक्राइब फूल है इसके बहुत सारे कलर आपको मिल जाएंगे वीडियो को एंड तक देखने के लिए धनिवाद